ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि पूर्णमासी के दिन कौन से ऐसे योग बन रहे हैं और कौन सी राशियां भाग्यशाली हैं और साथ ही पुत्र धन प्राप्ति के लिए कौन से आपको उपाय करने हैं, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। जो भी चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मेरे चैनल पर आपको सभी प्रकार की नॉलेज की वीडियो प्राप्त होती रहेंगी, राशियों से संबंधित, उपायों से संबंधित। पूर्णमासी का विशेष महत्व होता है। शास्त्रों में कहा गया है कि अगर पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, धन प्राप्ति में रुकावटें आ रही हैं, तो व्यक्ति को बत्तीस पूर्णमासी का व्रत रखना चाहिए। बत्तीस पूर्णमासी का व्रत करने से हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। आज मैं आपको जो उपाय बताने जा रहा हूँ, ये बहुत ही बड़ा उपाय है। इस बार पूर्णमासी पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। आपको क्या करना है, एक लोटे में जल भरना है, उसमें थोड़ा सा गाय का दूध डालना है। साथ ही आपको एक किसी पर पात्र में पंचामृत, दूध, दही, शहद, घी, शक्कर, ये पांचों चीज़ें तैयार करके रख लेनी है। पांच दीपक बना करके तैयार करने हैं। ये महा उपाय मैं बताने जा रहा हूँ, उसके बाद राशियों की जानकारी दूंगा। पांच आटे के दीपक बना करके तैयार कर लें, पांच पुष्प ले लें और पांच ही आप आग के पत्ते ले लें। सफ़ेद आग जो होता है वो उसके पत्ते ले लें, नहीं तो आप बेलपत्री ले लें, पांच बेलपत्री के पत्ते और पांच ही तुलसी के पत्ते और दो केला लेनी है आपको। ये सारा सामान आप एकत्र कर लें। जो लोटे में जल है उससे भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव जी का अभिषेक करेंगे। अभिषेक करने के बाद में पांच बेलपत्र पर पांच चावल के दाने और पांच पुष्प रख के एक एक पत्ता जो है आप भगवान शिव को अर्पण करते जाएंगे और साथ ही ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए अपनी इच्छा बोलते हुए प्रभु मेरी यह मनोकामना पूरी हो जाए, भगवान शिव को अर्पण करते जाएंगे। और भगवान के सामने दीपक जला के खीर का प्रसाद भगवान को अर्पण करना है। खीर का प्रसाद पूर्णमासी के दिन जो व्यक्ति भगवान शिव को खीर का प्रसाद अर्पण करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। नहीं तो आप खीर का प्रसाद बनाएं तो ज़्यादा अच्छा है। और साथ ही पत्ते पर चावल के दाने और पुष्प रख करके भगवान शिव को अर्पण करेंगे। उसके बाद में दीपक जलाने के बाद में ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करने के बाद में फिर भगवान विष्णु का पूजन करेंगे। तो भगवान विष्णु के सामने तुलसी के पत्ते और केले का फल आपको तुलसी पत्र के साथ अर्पण करना है, यानी केला और तुलसी भगवान को अर्पण करने हैं और भगवान के सामने दीपक जला करके उसमें आपको दो लौंग डाल देनी है। भगवान से पुत्र प्राप्ति के लिए प्रार्थना करनी है।
तीसरा दीपक तुलसी माता के सामने आपको जलाना है। चौथा दीपक पीपल वृक्ष के नीचे आपको जलाना है। और पांचवा जो दीपक है वह आप भगवान गणेश जी के सामने जलाएंगे। पांच दीपक आपको जलाने हैं। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पूरी होगी और धन मिलेगा, सुख और समृद्धि मिलेगी। जब भगवान शिव का आप अभिषेक कर रहे हो तो उसमें से थोड़ा सा जल ले आना है, शिवलिंग से नीचे गिर रहा हो उसमें से पी लेना है और बाकी जल आपको पूरे घर में छिड़क देना है। और केले का फल और तुलसी पत्र भगवान के सामने से उठा करके खा लेना है। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा। दोस्तों, शास्त्रों में कहा गया है कि पूर्णमासी के दिन अगर व्यक्ति तुलसी माता के सामने दीपक जला के ग्यारह परिक्रमा करते हैं और बट वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करते हैं, उन्हें पुत्र धन की प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।